बॉलीवुड का एक ऐसा टैलेंटेड अभिनेता जिनकी शुरुआती पीढ़ियों ने अपने टैलेंट से बॉलीवुड को सींचा और उन्हीं की तरह इस एक्टर ने भी बॉलीवुड में अभिनेता, निर्देशक और लेखक के तौर पे काम किया। अपनी जिंदगी में एक से बढ़कर एक फिल्में की, हालांकि फिल्मों में उतनी कामयाबी ना मिलने के बाद भी इन्होंने हार नहीं मानी और बतौर निर्देशक इन्होंने बहुत सफलता हासिल की। लेकिन हाँ, एक बार इनकी यही सफलता इन पर भारी पड़ गई जब इन पर अंडरवर्ल्ड वालों ने गोलियां चलवा दी। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं फेमस डायरेक्टर राकेश रोशन की, जिनकी जिंदगी में कई ऐसे किस्से हैं जो आपने शायद ही कभी सुने होंगे। इसलिए इस वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखिएगा और साथ ही अगर आप भी राकेश रोशन की डायरेक्ट की गई फिल्में पसंद करते हैं तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। दोस्तों, आपको जानकर हैरानी होगी कि राकेश रोशन एक ऐसे परिवार से ताल्लुक रखते हैं जहां लगभग हर सदस्य फिल्मी दुनिया से जुड़ा हुआ है। जी हाँ, उनके पिता रोशन से लेकर उनके भाई राजेश रोशन, बेटे ऋतिक रोशन और ससुर जी ओम प्रकाश जी भी हैं। 6 सितंबर उन्नीस सौ उनचास में मुंबई में जन्मे राकेश रोशन ने अपनी शुरुआती पढ़ाई सैनिक स्कूल महाराष्ट्र से पूरी की। राकेश रोशन के पिता रोशन लाल नागरथ उर्फ रोशन फिल्मी दुनिया के जाने माने संगीत निर्देशक थे। वहीं अपने जमाने के मशहूर निर्माता निर्देशक जे ओम प्रकाश के दामाद हैं राकेश रोशन, जिनका ओम प्रकाश की बेटी पिंकी से विवाह हुआ था। यही नहीं बल्कि राकेश रोशन के छोटे भाई राजेश रोशन बचपन में संगीतकार नहीं बल्कि एक सरकारी ऑफिसर बनना चाहते थे, लेकिन पिता के देहांत के बाद उन्होंने संगीत में रुचि लेना शुरू कर दिया और राजेश रोशन की पहली गुरु उनकी मां ईरा रोशन थी। मशहूर कॉमेडियन और एक्टर महमूद ने राजेश रोशन को पहला मौका फिल्म कुंवारा बाप में दिया और आज वो काफी फेमस सिंगर हैं। तो वहीं पे राकेश रोशन के समधी बॉलीवुड के मशहूर निर्माता निर्देशक अभिनेता संजय खान हैं। संजय खान की बेटी सुजैन खान से ऋतिक रोशन की शादी साल 2000 में हुई है, लेकिन 13 साल के बाद दोनों के बीच में तलाक हो गया। ऋतिक और सुजैन के दो बेटे हैं जिनका नाम रेहान और रिदान है। दोनों बच्चों की परवरिश ऋतिक रोशन और सुजैन खान मिलकर करते हैं। चलिए वहीं अब बात कर लेते हैं राकेश रोशन के करियर के बारे में। तो आपको बता दें कि राकेश रोशन ने अपने करियर की शुरुआत साल 1970 में फिल्म घर घर की कहानी से की थी। इस फिल्म में उन्होंने बतौर सपोर्टिंग एक्टर काम किया था, लेकिन इस फिल्म से उन्हें कोई खास नहीं पहचान पाया। ये फिल्म ज्यादा चल नहीं पाई। इसके बाद उन्होंने पराया धन, खेल खेल में, खट्टा मीठा, तीसरी आंख, खूबसूरत जैसी कई शानदार फिल्में की, लेकिन उन्हें हमेशा सपोर्टिंग एक्टर के तौर पर ही जाना गया और उन्हें वो सफलता नहीं मिल पा रही थी जो राकेश चाहते थे, जिसकी वजह से वो एक सुपरस्टार बन पाते। और बतौर अभिनेता राकेश बॉलीवुड में कुछ खास नहीं कर पाए, इसीलिए उन्होंने निर्देशन की दुनिया में कदम रखा। उन्होंने साल 1980 में एक प्रोडक्शन कंपनी खोली और उन्होंने फिल्म आपके दीवाने का निर्माण किया, जो कि एक बड़ी फ्लॉप साबित हुई। लेकिन उनका दूसरा प्रोडक्शन कामचोर एक बड़ी सफलता थी। राकेश ने बतौर निर्देशन किशन कन्हैया, करण अर्जुन जैसी फिल्मों का निर्देशन किया, जो कि बॉक्स ऑफिस पर सुपर डुपर हिट साबित हुई। किशन कन्हैया, खेल, किंग अंकल, करण अर्जुन, कॉल, कहो ना प्यार है, बिजनेस, कोई मिल गया, क्रिश और क्रिश 3, ये सभी फिल्में उनके जीवन में मील का पत्थर साबित हुई और इन्हें बतौर निर्देशक खूब सफलता मिली। लेकिन दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि इनकी जिंदगी से जुड़ा एक और इंटरेस्टिंग किस्सा है, जब इन्होंने के अक्षर को अपना लक मानकर फिल्में बनानी शुरू कर दी। जी हाँ, अब ये बात तो आप सभी जानते हैं कि बॉलीवुड में कई फिल्म निर्माताओं के अपने अपने अंधविश्वास होते हैं और वो लोग इसको फॉलो करते हैं। ऐसे कई लोग हैं जो महसूस करते हैं कि उनकी फिल्में एक निश्चित तारीख पर शुरू होगी या फिर रिलीज होगी तो वो फिल्म सुपरहिट या फिर बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हो जाएगी। लेकिन कुछ ऐसे लोग भी हैं जिन्हें अपनी फिल्म के टाइटल में एक निश्चित अक्षर के प्रति लगाव होता है। जी हाँ, और कुछ ऐसे ही हैं हमारे राकेश रोशन। राकेश रोशन की ज्यादातर हिट फिल्मों के नाम के अक्षर से शुरू होते हैं। लगभग हर सिनेमा प्रेमी ये जानना चाहता है कि आखिरकार राकेश रोशन के बैनर तले बनी फिल्म का नाम ये के से क्यों शुरू होता है। आपको बता दें कि आपके दीवाने और कामचोर फिल्म के बाद उनकी फिल्म आई जाग उठा इंसान। उन्नीस सौ चौरासी में जब ये फिल्म आई उस समय उनके एक फैन ने उन्हें एक लेटर भेजा जिसमें उन्हें अपनी सभी फिल्मों के नाम के अक्षर से शुरू करने की सलाह दी गई थी। हालांकि जब उन्होंने इस बात पे ध्यान नहीं दिया, उसके बाद साल उन्नीस सौ छियासी में उन्होंने भगवान दादा बनाई और रिलीज किया। वो भी बॉक्स ऑफिस पर कुछ खास कमाल नहीं दिखा पाई। तब राकेश को उस लेटर पर लिखी गई बात याद आई और उन्हें लगा कि हाँ यार, बात तो सही है, क्योंकि उनकी फिल्म खट्टा मीठा और खंडन जैसी फिल्में हिट रही हैं जिसके नाम के अक्षर से शुरू होते थे। बस तभी से राकेश रोशन ने अपने उस फैन की सलाह को मानने से पहले इसे आजमाने का सोचा। इसके बाद उन्नीस सौ सतासी में फिल्म आई खुदगर्ज, जो कि सुपरहिट साबित हुई। इसके बाद उन्होंने ठान लिया कि अब तो वो अपनी फिल्म के नाम के अक्षर से ही शुरू करेंगे। इसके बाद उन्होंने फिल्म खून भरी मांग, काला बाजार, किशन कन्हैया, करण अर्जुन, कहो ना प्यार है, कोई मिल गया, क्रिश और क्रिश थ्री जैसी फिल्में बनाई जो कि बॉक्स ऑफिस पर सफलता के झंडे गाड़ती गईं। यही नहीं दोस्तों, आपने कभी नोटिस किया होगा तो एक्टर निर्देशक राकेश रोशन कभी भी अपने सर पे बाल नहीं रखते हैं। जी हाँ, तो आखिरकार क्या है इसके पीछे की वजह, चलिए जरा ये भी जान लेते हैं। दरअसल बात साल उन्नीस सौ सतासी की है, जब राकेश रोशन ने बतौर डायरेक्टर पहली बार काम किया था। इन्होंने फिल्म खुदगर्ज का निर्देशन किया था और इस फिल्म की रिलीज से पहले राकेश ने तिरुपति बालाजी जाकर अपनी फिल्म की सफलता के लिए मन्नत मांगी थी। उन्होंने मन्नत मांगते हुए कहा था कि फिल्म अगर सफल रही तो वो तिरुपति आकर अपने बाल दान कर देंगे। इकतीस जुलाई उन्नीस सौ सतासी को उनकी फिल्म खुदगर्ज रिलीज हुई और यकीन मानिए बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट हो गई। हालांकि उसके बाद उनका मन बदलने लगा और वो गंजे होने से कतराने लगे। इतना ही नहीं, वो मन्नत भूल गए और अपना प्रण पूरा नहीं किया। लेकिन उनकी मन्नत वाली बात उनकी पत्नी पिंकी को पता थी और वो समय समय पर उन्हें उनकी मन्नत के बारे में याद दिलाया करती थी। राकेश रोशन ने तिरुपति बालाजी जाकर अपने बालों को मुंडवा लिया, लेकिन बाल दान करने के साथ ही उन्होंने कसम खाई कि वो कभी भी अपने सर पे बाल नहीं रखेंगे। इसी के साथ ही राकेश रोशन की सक्सेस स्टोरी भी शुरू हो गई। इसके बाद उनकी तमाम फिल्में हिट होती चली गईं और राकेश रोशन के बतौर निर्देशक सफलता की कहानी यहीं से शुरू हुई थी। इसी के साथ ही आपको बता दें कि राकेश रोशन ने ऋतिक रोशन के साथ मिलकर क्रिश फ्रेंचाइजी की चौथी फिल्म क्रिश फोर पर भी काम शुरू कर दिया है, जिसका काम जल्द ही पूरा भी हो जाएगा। वहीं अगर बात की जाए कि आखिरकार क्यों अंडरवर्ल्ड डॉन ने इतने फेमस डायरेक्टर और एक्टर राकेश रोशन पर गोलियां चलवाई थी, तो आपको बता दें कि ये बात तब की है जब राकेश रोशन ने अपने बेटे ऋतिक रोशन को साल 2000 में कहो ना प्यार है से बॉलीवुड में लॉन्च किया, जो कि उस समय पर एक ब्लॉकबस्टर फिल्म साबित हुई थी। 10 करोड़ के बजट में बनी इस फिल्म ने बासठ करोड़ रुपए की कमाई की थी। इसके बाद राकेश रोशन को अंडरवर्ल्ड ने उनकी ब्लॉकबस्टर फिल्म कहो ना प्यार है के मुनाफे को बांटने की धमकी दी। हालांकि राकेश रोशन ने ऐसा कुछ करने से साफ तौर पे इनकार कर दिया, जिसके बाद साल 2000 में राकेश रोशन पर अंडरवर्ल्ड के लोगों ने हमला कर दिया। इस हमले के दौरान राकेश रोशन को दो गोलियां लगी थीं, जिससे उनकी जान जाते जाते बची। गोली लगने से राकेश रोशन बुरी तरह से घायल हो गए थे और उन्हें एक कंधे पर गोली लगी थी तो दूसरी छाती पर लगी थी। हालांकि तुरंत अस्पताल ले जाने से राकेश रोशन की जान तो बच गई थी और वो ठीक होकर घर वापस आ गए थे। वहीं दोस्तों, आपको राकेश रोशन के बारे में एक और बात जानकर हैरानी होगी कि वो बॉलीवुड के बिग बी यानी कि अमिताभ बच्चन के साथ में कभी काम नहीं करते हैं। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने। और इसके पीछे एक बहुत ही दिलचस्प वाकया भी है। दरअसल एक इंटरव्यू में राकेश रोशन ने बताया था कि फिल्म किंग अंकल में वो अमिताभ बच्चन के साथ ही काम करने वाले थे। किंग अंकल उन्हीं के लिए लिखी गई थी और अमिताभ बच्चन ने इस फिल्म में काम करने के लिए हामी भी भर दी थी। पूरा स्क्रीन प्ले उनके लिए तैयार कर लिया गया था, मगर ऐन वक्त पर अमिताभ कुछ निजी समस्याओं से घिर गए और फिर उन्होंने तीन चार साल ब्रेक लेने का तय किया। तब से राकेश ने भी उनके साथ कोई भी फिल्म साइन नहीं की। लेकिन ऐसा नहीं है कि अमिताभ और राकेश रोशन के बीच में कोई मनमुटाव है। आज भी वो दोनों मिलते हैं तो एक दूसरे का सम्मान करते हैं। जिंदगी में इतनी सारी प्रॉब्लम्स का सामना करने के बाद भी राकेश रोशन को साल 2018 में गले का कैंसर पता चला। अभिनेता ने अपने एक इंटरव्यू में बताया कि मुझे याद है कि 15 दिसंबर 2018 का वो दिन था, मुझे एक कॉल आया जिसमें बताया गया कि मेरी बायोप्सी रिपोर्ट सकारात्मक थी। डॉक्टर ने कहा कि जीभ के नीचे की गांठ को काटना पड़ेगा, जिससे मैं बहुत ही ज्यादा डरा हुआ था। लेकिन मैंने कभी हार नहीं मानी। मैंने इलाज के दौरान 10 किलो वजन कम किया था, लेकिन अच्छे डॉक्टरों से इलाज कराने के बाद मैंने इसे ठीक कर लिया। अब मैं रोजाना डेढ़ घंटे जिम में बिताता हूँ। हालांकि आज राकेश रोशन बिल्कुल स्वस्थ हैं और एक बहुत ही शानदार जिंदगी जी रहे हैं। तो दोस्तों, एक्टर डायरेक्टर के तौर पे आपको राकेश की कौन सी फिल्म सबसे अच्छी लगी, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। और बॉलीवुड से जुड़े ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं आपसे।